Hello everyone, welcome back to my channel. चलिए आज हम बनाएंगे leftover idli से मज़ेदार स्नैक। बचे हुए इडली को यूज़ करते हुए आप तो कई सारे स्नैक्स बनाए होंगे, जैसे कि उपमा, chilli idli और idli 65। लेकिन आज हम बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बिल्कुल healthy recipe बनाएंगे। आप एंड तक ज़रूर देखिए। इस रेसिपी में बिल्कुल फ्रेश इडली भी यूज़ कर सकते हैं या फिर बची हुई इडली भी यूज़ कर सकते हैं। इडली को इस तरीके से कट कर लेंगे। इसके बहुत ज़्यादा छोटे पीसेस नहीं करना है। इस तरीके से इसको लंबाई में काटने के बाद फिर एक पीस लेंगे, इसको इस तरीके से बीच में से काटेंगे। सारे इडली को हमें इसी तरीके से कट करना है। इडली के पीसेस बड़े रखने का रीज़न ये है कि हमें इसे फ्राई नहीं करना है। अगर फ्राई करेंगे तो ये टूटेंगे नहीं, लेकिन आज हम इसे बिना फ्राई किए वेजिटेबल के साथ पकाएंगे। देखिए मैंने सारे इडली को इस तरीके से कट कर लिया है। चलिए अब हम अगले स्टेप पर चलेंगे। अब हम गैस पे रखेंगे पैन, इसमें डालेंगे कुकिंग ऑयल। आज की रेसिपी में मैं 5 इडली यूज़ कर रही हूँ, उसी हिसाब से इसमें 2 टीस्पून कुकिंग ऑयल डालेंगे। आप इडली की क्वांटिटी के हिसाब से तेल को कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे फाइनली चॉप गार्लिक। अब डालते हैं फाइनली चॉप जिंजर और इसे मिक्स करते हुए थोड़ी देर पकाएंगे। इसे बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस थोड़ी सी देर ही इसे फ्राई करेंगे ताकि इसमें के सारे फ्लेवर्स अच्छे से निकल आएँ। इसे फ्राई करते हुए तकरीबन 40 सेकंड हो चुके हैं। इसमें से अच्छी सी खुशबू आने लगी है। अब हम इसमें डालेंगे कटी हुई प्याज। मीडियम साइज़ की एक कटी हुई प्याज डालेंगे। प्याज के पीसेस हम बड़े ही रखेंगे। इसे मिक्स करते हुए तकरीबन 1 मिनट तक पकाएंगे। गैस की फ्लेम हमने मीडियम रखा है। अनियन पकते हुए तकरीबन 1 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे finely chop green chillies. Green chillies आप हस्बे ज़रूरत डाल सकते हैं। इसे मिक्स करते हुए तकरीबन 1 मिनट तक और पकाएंगे। मीडियम फ्लेम पर इसे पकते हुए तकरीबन 2 मिनट हो चुके हैं। देखिए प्याज हल्की सी नरम हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे कटे हुए गाजर। वेजिटेबल्स कट करते वक्त हम कोशिश करेंगे कि सारे वेजिटेबल्स का साइज़ इक्वल रहे। अब हम इसमें डालेंगे कटी हुई शिमला मिर्च। अगर हम वेजिटेबल्स के पीसेस कुछ छोटे रखेंगे और कुछ बड़े रखेंगे तो छोटे पीसेस जल्दी पक जाएंगे, बड़े कच्चे रह जाएंगे। इसीलिए इसे इक्वली कुक करने के लिए पीसेस भी हम इक्वली काटेंगे।
गैस की फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करते हुए तकरीबन तीन मिनट तक पकाएंगे। इसे पकते हुए तकरीबन तीन मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे कैबेज। कोई भी वेजिटेबल्स आप अपनी चॉइस के हिसाब से कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। फ्लेम हम मीडियम या फिर लो रखेंगे। वेजिटेबल्स तकरीबन 80% तक कुक होने तक इसी तरीके से मिक्स करते हुए पकाएंगे। अब हम इसमें डालते हैं हस्ब ज़रूरत नमक। इसे अच्छे से मिक्स करते हुए वेजिटेबल्स 80% तक कुक होने तक पकाएंगे। देखिए वेजिटेबल्स 80% तक कुक हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे ऑरिगानो। ये ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहे तो स्किप कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ एक टमाटर। टमाटर का मैंने स्किन निकाल के डाला है, आप स्किन के साथ भी डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करते हुए तकरीबन एक मिनट तक और पकाएंगे। देखिए टमाटोज़ भी अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून चिल्ली सॉस। अब इसमें डालते हैं वन टीस्पून सोया सॉस। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते हुए थोड़ी देर पकाएंगे। देखिए इसमें सोया सॉस थोड़ा सा कम लग रहा है, इसमें वन टीस्पून सोया सॉस और डालेंगे। इसमें मैंने total two teaspoon soya sauce use किया है। चलिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लो या फिर मीडियम फ्लेम पर इसे मिक्स करते हुए अच्छे से पकाएंगे ताकि सारे फ्लेवर्स अच्छे से मिक्स हो जाएं। इस रेसिपी में हमने लाल मिर्च पाउडर यूज़ नहीं किया है, अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं। देखिए वेजिटेबल्स तकरीबन 85% तक कुक हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे टमाटो केचप। टमाटो केचप डालेंगे one teaspoon. Two teaspoon hot and sweet sauce डालेंगे। चलिए एक बार फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ब्रेकफास्ट से बची हुई इडली को यूज़ करते हुए आप भी एक बार इस तरीके से टेस्टी और न्यूट्रिशियस इवनिंग स्नैक ज़रूर बनाइए और हमें फीडबैक ज़रूर दीजिए। देखिए वेजिटेबल्स में सारे सॉसेस तो अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे इडली। जो हमने इडली को पीसेस में कट करके रखा था, सारे इडली इसमें डालेंगे और हल्के हाथों इसे मिक्स करेंगे। इस रेसिपी में हम इडली को बिना फ्राई किए ही यूज़ करेंगे। बिल्कुल हल्के हाथों इसे मिक्स करेंगे। अगर तेज़ी से करेंगे तो इडली सारी टूट जाएगी। आज की रेसिपी की यही ख़ास बात है, इसमें कुछ इडली के पीसेस टूटेंगे और कुछ इसी तरीके से रहेंगे। जो टूटे हुए पीसेस हैं उसी से इसका जायका बढ़ जाएगा।
इस तरीके से मिक्स करते वक्त जो पीसेस टूट कर वेजिटेबल्स में मिक्स हो जाएंगे, उसी से इसका जायका बहुत ही मज़ेदार हो जाएगा। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें फीडबैक ज़रूर दीजिए। इस तरीके के मज़ेदार और झटपट बनने वाले रेसिपीज़ आप देखना चाहते हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, फैमिली और फ्रेंड्स को भी शेयर कर दीजिए। साथ में बेल बटन भी प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी नए वीडियोस अपलोड करूं आपको उसके नोटिफिकेशन आसानी से मिल जाएं। इस तरीके से इसे दोनों साइड से आहिस्ता से पलटते हुए इसे मिक्स करते हुए पकाना है ताकि इडली में सारे फ्लेवर्स अच्छे से मिक्स हो जाएं। हमें इसे बहुत ही एहतियात से मिक्स करना है क्योंकि इडली बहुत सॉफ्ट है, वरना ये टूट जाएगी। मीडियम फ्लेम पर इसे पकते हुए तकरीबन एक मिनट हो चुके हैं। सारे स्पाइसेस एक दूसरे में अच्छे से मिक्स हो गए हैं। देखिए, मज़ेदार Veg Idli सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसे डिश आउट करेंगे, गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। चलिए फिर मिलते हैं कोई मज़ेदार रेसिपी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Bye bye.